नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं कि ये जो बदले की कार्रवाई चल रही है, जिस तरह से इजराइल ने ईरान पर हमला किया और उसके बाद उसके पक्ष में सारी की सारी पश्चिमी ताकतें खड़ी हो गईं और एक तरह से भुला दिया कि इजराइल किस तरह से अपने खूनी मंसूबों को आगे बढ़ा रहा है, इसकी बड़ी वजह क्या है। 26 अक्टूबर को जो हुआ, जिस तरह से इजराइल ने हमला बोला ईरान पर और उसके बारे में दावे किए जा रहे थे कि ये हमला दरअसल उसने बदला लिया है, जिस तरह से ईरान ने सीरिया पर उसकी जो एम्बेसी थी उस पर हमले के बाद, नसरुल्लाह की हत्या के बाद, कई हत्याओं के बाद ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल दागी थी इजराइल पर। सवाल यहाँ बहुत सीधा और साफ है कि क्या इजराइल के पक्ष में जिस तरह से अमेरिका और यूरोप के देश खड़े हुए हैं, वे चाह रहे हैं कि इजराइल अपने खूनी मंसूबों में आगे बढ़ता रहे, अपना जेनोसाइड करता रहे और दरअसल ईरान पर इस तरह से हमला करके इजराइल क्या मैसेज देने जा रहा है, इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, जैसा कि हमारे दर्शक जानते हैं कि 26 अक्टूबर को इजराइल ने ईरान पर हमला किया और उसके बारे में चर्चा आपने भी न्यूज़ क्लिक में की थी और देश दुनिया ने देखा था कि यह हमला किस तरह से जवाबी हमले के तौर पर देखा गया। लेकिन आज मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहती हूँ कि इस हमले के बाद इजराइल की जो पार्लियामेंट है उसने एक बहुत खतरनाक कदम उठाया है और वह कदम यह कह रहा है कि जो वहां पर यूएन की मदद मिल रही है फिलिस्तीन में, गाजा में, उसको भी वो बंद करना चाहते हैं। यह एक बड़ा खौफनाक दृश्य है कि एक तरफ युद्ध है और आखिरी एजेंसी है संयुक्त राष्ट्र की जिसे बंद करने के लिए इजराइल की पार्लियामेंट ने प्रस्ताव पारित किया है।
देखिए, ये जो एजेंसी है वहाँ पर गाज़ा में, गाज़ा की, गाज़ा पट्टी में सिर्फ एकमात्र एजेंसी इस वक्त है जो अस्पताल में मदद पहुंचाना, दवाई पहुंचाना और जो लोग वहाँ पर हैं उनकी हालात के बारे में, हालत के बारे में दुनिया को बताना। और उनकी जनरल रिपोर्ट्स, हर महीने में रिपोर्ट आता है कि उनकी आखिरी रिपोर्ट जो है उसकी हमारे बाद में जिक्र करेंगे। उन्होंने कहा कि गाज़ा में इस वक्त 90% लोग जो है महामारी के शिकार है, सीवियर मैलन्यूट्रिशन के उनकी सब सिम्टम्स दिखाई पड़ता है।
जी।
तो ये खबरें बाहर तक नहीं पहुँचे, कितने लोग मर रहे हैं उसकी कोई खबर ना पहुँचे, मेरे ख्याल से ये कोशिश यही है, क्योंकि इस आधार पे यूनाइटेड नेशंस भी कहा है कि ये जो हो रहा है गाजा में इस वक्त, ये तो एक जेनोसाइड है।
जेनोसाइड है। जी।
तो ये यूनाइटेड नेशंस की आखिरी एजेंसी भी चली जाएगी तो कहेंगे कि नहीं, कुछ नहीं हो रहा है वहाँ पर, जो लोग बगावत कर रहे थे हमारे खिलाफ, जो हमारे पर हमले कर रहे थे, उस पर हमारे प्रति हमले हो रहे हैं।
हम्म।
तो ये जो तस्वीर वो पेश करना चाहेंगे, चाहते हैं, तो उसकी खुलासा हो जाता है। एक यूएन एजेंसी वहाँ रह, रहता है तो उसकी रिपोर्ट रिपोर्टिंग से, और मेरे ख्याल से यही वजह है इन्होंने इसको भी बंद करना शुरू किया है।
तो इस एजेंसी का नाम है UN refugee and work agency, well work agency है, जिसके बारे में इस तरह का रेजोल्यूशन पारित हुआ है।
welfare, हाँ, welfare work agency, हाँ।
तो इसका मतलब प्रबीर ये हुआ कि अगर यह लागू हो जाता है तो दुनिया को पता ही नहीं चल पाएगा कि कितने लोग मारे जा रहे हैं। अभी तो कम से कम ये भयावह तस्वीरें और कुछ आंकड़े हम तक पहुंच पा रहे हैं।
देखिए, बंद करना पूरी तरह से संभव है ही नहीं, क्योंकि जो भी है, लोगों के पास अभी भी सेल फोन्स हैं, अभी भी कुछ ना कुछ बिजली आती है तो फ़ोन चार्ज करते हैं, खबर अभी भी तस्वीरों की साथ साथ आ रही है। एकदम बंद हो जाएगा मुझे नहीं लगता।
हम्म।
अभी भी पैलेस्टाइन अथॉरिटी जो है वहाँ पर, जिसकी इस वक्त अस्पतालें वगैरह जिनके उनके चलते हैं, सदर्न गाज़ा में इस वक्त जो है चौदह लाख है, नॉर्दर्न गाज़ा में चार लाख है, जिनको वो वहाँ से पूरी तरह से निकालना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
पर अभी भी जो सदर्न गाज़ा में जो लोग हैं, चौदह लाख लाख लोग हैं, उनसे खबर पहुँच रही है। नॉर्दर्न गाज़ा से खबर पहुँचना धीरे धीरे कम हो रहा
कम होता जाएगा। अब हम चलते हैं जरा ये जो पूरा हमला हुआ, क्योंकि यह हमला इजराइल का दावा है कि वह जवाबी हमला है। ईरान ने इससे पहले उस पर हमला किया था और ईरान का कहना था कि जिस तरह से इजराइल ने सीरिया में उसकी एम्बेसी पर हमला किया, अनगिनत नेताओं को टारगेट किया, उसका जवाब उसने दिया। तो ये जवाबी कार्रवाई चल रही है। आज जब हम आप बात कर रहे हैं तब भी ईरान कह रहा है कि वो इसका बदला लेगा। ये फिलहाल जो पिक्चर है, यह पिक्चर बता रही है कि किस किस इलाके में कैसे हमला इजराइल ने एग्जीक्यूट किया।
नहीं, ये जो पिक्चर है देखिए, वो बाद में और भी थोड़ा साफ हुआ है कि ईरान की जो एयर स्पेस है इसके अंदर इनकी हवाई जहाज नहीं घुसा, वो ईरान की एयर स्पेस के बाहर से मिसाइल दागे, हवाई जहाज से मिसाइल दागा गया है, पर उनकी एयर स्पेस के अंदर नहीं। अब इराक जो कह रहा है, उन्होंने कंप्लेन भी की है यूनाइटेड नेशंस को कि ये मिसाइल्स इराक के एयर स्पेस के होते हुए ईरान में आया। तो लगता है सीरिया, इराक इनकी एयर स्पेस के अंदर से मिसाइल दागा होगा, पर काफ़ी दूर से लगता है कि ईरान के बॉर्डर से भी काफ़ी दूर से ये दागा गया है, ताकि ईरान उनकी मिसाइल जो दाग रहा है उसको काउंटर मिसाइल से वहीं पर हवाई जहाज़ जहाज़ को भी अटैक न करे।
हम्म हम्म। वैसे काउंटर ना कर खत्म ना कर सके।
तो लगता है कि ईरान की मिसाइल की काबिलियत को देखते हुए उनकी एयर स्पेस के अंदर घुस के नहीं मारा, एयर स्पेस के काफ़ी बाहर मारा, मिसाइल दागा। तो एक तो ये तस्वीर अब साफ है, क्योंकि पहले ये साफ नहीं था क्या इनके ईरान की एयर स्पेस में इनकी हवाई जहाज़ आई या नहीं।
हम्म। हम्म
कितने मिसाइल दागे गए हैं अभी तक हमें मालूम नहीं है, पर बहुत ज़्यादा मिसाइल संख्या में नहीं दागा है ये लगता है।
जी, क्योंकि जो तस्वीरें हमारे पास मिली थी वो वहाँ के तेहरान के एयर स्पेस की ही तस्वीरें ये आई थी और भारत में सुबह थी वहाँ पर।
ये ये जो आप देख रहे हैं ये तस्वीर, ये दिखाता है कि इसमें काउंटर मिसाइल जो दागते हैं ईरान, तो उसका शिकार जब आने वाले मिसाइल होते हैं तब इस तरह की तस्वीर दिखता है। तो ये दिखाता है कि उन मिसाइल्स को इन्होंने, ईरान ने काफ़ी हद तक रोक दिया था, इसीलिए तेहरान के ऊपर बहुत ज़्यादा बमबारी के निशाना नहीं है।
जी।
तो ये काउंटर मिसाइल्स, एंटी मिसाइल्स दागने की तस्वीरें हैं।
जी।
तो हाँ,
एक ये तस्वीर है जिस तस्वीर को लेकर वेस्टर्न मीडिया में और इजराइल में काफी दावा है कि उसने ईरान के उस स्पेस को निशाने पे लिया है। पार्शिन की तस्वीर है ये, जहां पर दावा किया जा रहा था कि उसके न्यूक्लियर और लंबे समय से पार्शिन निशाने पर रहा है।
पार्चिन निशाने में जो बात कही जा रही है वो 2003-4 की बात है कि यहाँ इन्होंने क्या कहते हैं इसको, न्यूक्लियर ट्रिगर, जिसमें कोई न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं होता है, न्यूक्लियर ट्रिगर जो कुछ एक्सप्लोजिव से आप कंप्रेस कर, कर सकते हैं, वो उसकी एक्सपेरिमेंट चल रहा था कहा जाता है। और वो एक्सपेरिमेंट जो है उससे आर्टिफिशियल डायमंड भी बनता है जो हमारे टूल्स में इस्तेमाल होता है, पहनते पहन भी सकते हैं, पर हमारे बड़े पैमाने पे टूल्स में इस्तेमाल होता, डायमंड कटिंग टूल कहते हैं, शीशा ग्लास काटने के लिए, टाइल्स काटने के लिए और भी चीज़ें काटने के लिए।
जी। काटने के लिए।
तो इसीलिए उसको बहुत अहमियत सिर्फ आज के न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस जो वेस्टर्न न्यूज़ एजेंसीज है वो सब उनकी बातें ही कहता है जो उनकी सरकार कहती है।
हम्म।
तो पार्चिन की उस उस वक्त भी कोई साबित, किसी ने साबित नहीं कर पाया था कि इसमें कोई न्यूक्लियर कुछ हो रहा है, और इसके बाद तो भी उसमें कुछ हो नहीं रहा है। पर पार्चिन क्योंकि कहने से ही लोग कहेंगे देखो वो हो रहा था <laughs> बार, तो ये है।
परमाणु वाले निशाने पर इजराइल ने मारकर सफलता हासिल की।
तो उसकी कुछ एरियल तस्वीरें हैं जो दिखाता है कि कुछ बिल्डिंग्स वहाँ पे उसमें इन्होंने सफलतापूर्वक मिसाइल दागा है।
जी।
यही चीज।
और ये हाँ, ये वो तस्वीर है जो ईरान का कहना है, जब ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल्स दागी थी इसराइल पर, तो ये ये सारे निशाने पर थे।
हाँ नेवतीम एयर बेस है जहाँ पर वहाँ पर काफ़ी हवाई जहाज़ इनकी रहती है, जो एडवांस्ड एयरक्राफ्ट उनकी है, इस एयरबेस पर रहती है। उनको दो घंटा पहले लगता है कि अमेरिका ने बता दिया था कि ईरान हमला करने वाला है, क्योंकि ईरान ने शायद अमेरिका को बताया था कि अब घटना, ये हम हमला करने वाले हैं।
जी। हम्म।
देखिए, दोनों तरफ़
लोग अमेरिका को रिपोर्ट कर रहे हैं।
नहीं, दोनों तरफ़ इसीलिए खबर दे रहे हैं ताकि ये स्पिल ओवर न कर जाए बड़े पैमाने पे एक युद्ध में। तो ये पहले वार्न किए और इसराइल ने भी टेलीग्राफ तो किया है, बड़े पैमाने पर हम अटैक नहीं कर रहे हैं, आपके एयर स्पेस पे घुस भी नहीं रहे हैं।
हम्म।
तो ये दोनों तरफ़ से क्या कहेंगे, एक सतर्कता है कि ये एक मात्रा के बाहर न जाए, क्योंकि अगर जाएगा दोनों तरफ़ से, अगर पूरी तरह से जंग की तरफ़ वो जाए तो इसराइल का भी बहुत बड़ा नुकसान होगा।
हम्म हम्म हम्म।
उनका डिमोना न्यूक्लियर प्लांट है, उनका फर्टिलाइज़र प्लांट है, जहाँ से अमोनिया विषाक्त गैस है वो निकल सकता है, वो तेल अवीव के बहुत पास है। और अब जानते ही है कि इरा, इसराइल के पास न्यूक्लियर वेपन्स है।
जी।
तो इसीलिए अगर एक बड़े पैमाने पे इसमें वॉर होता है तो दोनों खत्म हो जाएँगे।
दोनों खत्म हो जाएँगे और दुनिया का भी क्या होगा कहा नहीं जा सकता है।
नहीं, देखिए, दुनिया इस लड़ाई में इसका दो, दो खत्म होने से वेस्ट एशिया में काफ़ी नुकसान होगा, पर दुनिया खत्म नहीं होगा। अमेरिका रूस अगर लड़ाई करता है तो हाँ दुनिया खत्म हो जाएगा।
दुनिया खत्म होगा।
और इंडिया पाकिस्तान लड़ाई करता है नाभिकीय अस्त्रों से तो भी दुनिया खत्म होने की संभावना काफ़ी है।
जी।
तो इसीलिए हमें इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि दोनों पक्ष सतर्कता बर्ताव किस कर रहे हैं ताकि ये ऐसे जो कदम ना हो जाए कि दूसरा पक्ष समझे कि हमारे पर बहुत बड़ा हमला हो रहा है और पूरी तरह से उसका जवाब दे।
कर रहे हैं। जी।
तो ये पहले की और अब की जो तस्वीरें हमने देखा, दिखा रहा है कि बड़े पैमाने पे शहरों पे अटैक नहीं हुआ है। एयरबेस पे भी हवाई जहाज़ ऊपर थे, पहले मालूम था उनको, और परचीन जो है उसकी अहमियत इस वक्त ईरान के पास नहीं है इस लड़ाई में। तो इसीलिए परचीन को अटैक करना एक टोकन ही मानते हैं। चल इसको पहले से बता के एयरबेस को अटैक करना ये दिखा रहा है कि ईरान के पास ये शक्ति है कि हम आपके शहरों पे भी अटैक कर सकते हैं, आपके न्यूक्लियर प्लांट पे अटैक कर सकते हैं, हमारा एक्यूरेसी देख लीजिए और इसको अब रोक नहीं पाए हैं।
हम्म।
इसका मतलब आपके न्यूक्लियर जो आपका मिसाइल डिफेंस है वो हमारे मिसाइल्स को वो रोक नहीं पाएगा। तो आप सोच लीजिए कहाँ तक इस जंग को अब चलाना चाहते हैं।
हम्म। लेकिन एक चीज दिखाई दे रही है प्रबीर की ये एक ऐतिहासिक तस्वीर भी है ओस्लो एकॉर्ड और अरब इजराइल पीस प्रोसेस की। इसको याद करना इसलिए जरूरी है कि इस समय फिलिस्तीन में जिस तरह का जेनोसाइड इसराइल कर रहा है और 1948 के बाद से अभी तक वो हम तस्वीरें देखते रहे हैं, नक्शा कैसे श्रिंक होते हुए खाली कैशमेंट्स में कुछ चला गया है, जरा जरा से इलाके रह गए हैं। लेकिन ये सारे जो समझौते हैं, इन सारे समझौतों की तो एक तरह से कब्र खो चुका है इसराइल आज की तारीख में।
देखिए, ऑस्लो अकॉर्ड 1993 के अकॉर्ड है। रिसेंटली, बहुत थोड़े दिन पहले ही इसराइल के पार्लियामेंट में घोषणा किया है हम टू स्टेट सोल्यूशन को नहीं मानते, जबकि अरब इसराइल की जो पीस प्रोसेस था उसका नींव था ऑस्लो अकॉर्ड में कि टू स्टेट्स होंगे, दो स्टेट्स होंगे, फिलिस्तीन और इसराइल, और फिलिस्तीन को आज़ादी मिलेगी।
फिलिस्तीन और इसराइल। हम्म।
उसके तहत वेस्ट बैंक में एक फिलिस्तीन अथॉरिटी रहा और गाजा में भी पैलेस्टीन अथॉरिटी वहाँ पर चुनाव होके वो जीतता रहा, जो भी जीते, पर उनको कभी आज तक आज़ादी नहीं मिली।
जी। हम्म।
और इस ऑस्लो अकॉर्ड को ऑफिशियली इसराइल बंद कर चुका है, कैंसिल कर दिया, आज के भाषा में कैंसिल कर दिया है।
डिनाउंस कर चुका है, बंद कर कैंसिल कर दिया।
तो ये इसीलिए अब जिंदा नहीं है।
जी। और ये एक बड़ी तस्वीर है आज के तारीख में, जहां पर हम बात कर रहे हैं कि किस तरह से जो इजराइल है, इजराइल, इराक, सीरिया, जॉर्डन, ये पूरा का पूरा इलाका लेबनान में आया है। मैं यहाँ पर ये नक्शा इसलिए भी बहुत ज़रूरी समझती हूँ तमाम दर्शकों के लिए कि इस समय इजराइल ऐसा देश है, दुनिया का इकलौता देश जो एक साथ चार देशों के खिलाफ आ, हमले करने की योजना बना लेता है, हमला कर लेता है और उसका कुछ भी बाल बाका नहीं होता, लगातार बढ़ता रहता है। इराक को पार करके उसने ईरान पर उधर किया, सीरिया पर भी उसने हमला किया, लेबनान में वो दूसरा गाजा बना रहा।
सीरिया का एक सीरिया का एक हिस्सा अभी भी कब्जे में है, जिसको जोलान हाइट्स कहते हैं, वो सीरिया का हिस्सा है, वो अभी तक उसके इसराइल उसको कब्जा कर रखा है।
जी, जोलान हाइट्स। जी, तो ये जो नक्शा है ये बता रहा है कि कितने बड़े पैमाने पर इजराइल अपने जो मंसूबे हैं उसमें कामयाब हो रहा है।
इस पे पहली बात तो इस जंग की बात देखें, इस वक्त देखिए हमलों की बात अगर देखें तो इस वक्त ये है बेरूत पे हमला हो रहा है, इधर सीरिया पे भी इन्होंने हमले किए हैं, ठीक है, दो मुल्क है, पर बेरूत पे लगातार बमबारी हो रही है, बड़े पैमाने पे लोग मरे हैं।
बेरूत। हम्म। जी। मारे जा रहे हैं, पत्रकार मरे हैं।
सिर्फ सिर्फ नसरुल्लाह की मौत के साथ साथ 300 सिविलियन भी मरे हैं उसी दिन, उसी बिल्डिंग्स में जिनको उन्होंने बंकर बस्टर बॉम्ब से गिराया था।
जी। हम्म।
तो ये जो है और गाजा की तस्वीर तो आपके सामने है और वेस्ट बैंक में जो आपका चल रहा है वो भी मालूम है कैसे चल रहा है।
हम्म।
तो ये तो कहेंगे जो मूल लड़ाई का क्षेत्र इस वक्त ये है। लेबनान, गाजा, वेस्ट बैंक जो कि टुकड़े हो चुके हैं दो, इसीलिए उनको एक देश होने के बावजूद एक देश का आपस में कोई संबंध नहीं है, है?
जी। आपस में ना आ जा सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं। हम्म।
और दूसरी बात है कि आज़ादी उनको मिली नहीं है, वो अभी भी इसराइल के मिलिट्री के ऑक्यूपेशन में है, जो सभी मानते हैं, उसमें कोई बहस नहीं है।
जी।
इराक में अभी भी अमेरिका की अभी भी बेसेस है, ठीक है, अभी भी अमेरिका के कुछ बेसेस इधर उधर हैं। और सबसे बड़ी बात है कि ईरान और इनकी जो संबंध हो सकते हैं दूसरे देशों के साथ, वो इन बेसों के बेस होने के नाते वहाँ पर सीरिया में इनकी बेसेस है, यहाँ पर इन जगहों पे उनकी बेसेस है जहाँ पर जंक्शंस है, इराक के थ्रू अगर जाना चाहे सीरिया तो उसको रोकने के लिए अमेरिका वहाँ बैठा हुआ है।
जी।
तो ये जो चीज़ें हैं अभी भी दिखाता है कि इनके मंसूबे क्या है कि ये पूरा इलाका जिसको आप वेस्ट एशिया कहेंगे, ये पूरा इलाका तेल बहुत बड़े पैमाने पे यहाँ तेल और नेचुरल गैस मिलता है, दुनिया का एनर्जी सोर्स है। तो इस पर अमेरिका एक ज़माने में उसका आ, टा, का नहीं कार्टर घोषणा था कि ये पूरा इलाका अमेरिका का स्ट्रेटेजिक इलाका है।
ड्रीम प्रोजेक्ट था। हम्म। घोषणा थी। हम्म। हम्म।
है वेस्ट एशिया, पर अमेरिका का स्ट्रेटेजिक इलाका है, इसमें कोई दखलंदाजी नहीं कर सकता है। तो वो तो गया अब।
हम्म।
और सबसे बड़ा दुश्मन इसीलिए ईरान बना, क्योंकि ईरान के साथ जो टक्कर हुआ था उसके वजह से अभी भी ईरान वहाँ से अछूत वो करके रखा है कि कोई उसको छुएगा तो हम आप पर हमला करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो उनका करने का मंसूबा था वो इसीलिए कि ईरान उस वक्त शाह ईरान थे, उनके पिट्ठू थे, उसको गिराया गया और उसके बाद अमेरिका को वहाँ से बहिष्कृत कर दिया ईरान ने। तो उस दुश्मनी अभी भी बरकरार है और उनका एम्बेसी ऑक्यूपाई कर लिया था, आपको याद होगा।
जी।
तो वो सब के वजह से आज भी ईरान उनके निशाने पे है और इसीलिए इसराइल जो कि समझता है कि दूसरे अरब मुल्कों की इतनी बड़ी ताकत नहीं है कि हमसे टक्कर ले, पर ईरान का है, तो इसीलिए ईरान निशाने में है और वो चाहता है कि अमेरिका के ज़रिए अगर इस पर अटैक कर दिया, करवाया दिया जाए तो हमारा काम हासिल हो जाएगा।
घेरा डाले हुए थे। हम्म। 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 सारा काम हाँ।
और मैं ये सवाल दर्शकों से, दूसरे लोगों से पूछना चाहूँगा कि सवाल ये नहीं कि इसराइल ये सब कर रहा है, सवाल ये है कि अमेरिका जो अपने आप को दुनिया के सबसे बड़ा मुल्क मानता है और जी सेवन है जो अमेरिका उसमें है और छह देश है, वो कहते हैं हम रूल बेस्ड ऑर्डर हम तय करेंगे रूल्स क्या है उसका।
हम्म।
इस रूल बेस्ड ऑर्डर में इसराइल को हथियार देना, इसराइल को पूरी प्रोटेक्शन देना यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, ताकि उसके खिलाफ कोई एक्शन ना हो।
कोई भी एक्शन ना हो। हम्म।
अभी भी जो भी इसराइल कहता है, चाहे यूनाइटेड नेशन जो भी कहे, International Council of Justice, International Criminal Court जो भी कहे, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अमेरिका का छत्र छाया के साथ साथ अमेरिका की पूरी वेपन्स सपोर्ट इसराइल को कर रहा है।
सब कुछ
जितना वेपन्स दाग रहे हैं, अमेरिका का अगर सपोर्ट ना हो तो इनकी दस दस दिन में ख़त्म हो जाएगा।
इतना कहाँ से मिलेगा उनको? हम्म।
18 बिलियन डॉलर की अस्त्र इस दौरान इनको मिल चुका है, और और चीज़ें तो छोड़ दीजिए।
हम्म।
तो ये जो है, क्यों है अमेरिका क्यों इतना बड़ा जेनोसाइड जो चल रहा है पिछले एक साल से ऊपर चल रहा है? सिर्फ एक दिन की बात वो कहते हैं कि सात अक्टूबर ये हुआ था, सात अक्टूबर का पचास साल पहले किया हुआ है, वो क्यों नहीं बात करते?
हम्म। नहीं, और सात अक्टूबर में भी अगर 1200 लोग मारे गए, ऑफिशियल जो उनका आंकड़ा है, यहाँ यहाँ पर तो 43,000 मारे गए हैं और बड़े पैमाने पर बच्चे निशाने पर आए हैं, पूरी भुखमरी का शिकार है।
यहाँ तो ऑफिशियल फोर्टी थ्री थाउजेंड मारे गए। भुखमरी भी शिकार है इस वक्त, भुखमरी के शिकार है, और जो तैतालीस हजार लोग गाजा में मरे हैं उससे एक बहुत बड़ा हिस्सा बच्चे हैं।
जी। हम्म। जी।
और जो मेल न्यूट्रिशन की बात हो रही है, भुखमरी के जो कगार पे इस वक्त गाजा है, उस पर सबसे बड़ा ज़्यादा जो अफेक्टेड है वो तो बच्चे हैं।
हम्म। जी।
तो ये तो सामने है। मेरा सवाल लोगों से है, दर्शकों से है, हमसे और आपसे है कि क्यों अमेरिका, यूरोप इस बर्बरता को अभी भी कोई बात इसको इसके खिलाफ करने के लिए कहने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म।
यूनाइटेड किंगडम घोषणा करता है इसके बाद ईरान को और कुछ नहीं करना चाहिए।
जी। हम्म। सब लोग कह रहे हैं कि जस्टिस इज़ डन, बदला ले लिया और
इसराइल हाँ, बदले के राजनीति तो गांधी जी ने बहुत बहुत पहले ही कहा था ना, आई फॉर एन आई अगर होता है, आंख के बदले में आंख अगर लिया जाता है, पूरी दुनिया अंधे हो जाएंगे।
हम्म। जी। नहीं, और मैं वही सोच रही थी कि इस जेनोसाइड का बदला कौन लेगा? ये जो जेनोसाइड है जिसको दुनिया विटनेस कर रही है, यूएन विटनेस कर रहा है, सारे लोग देख रहे हैं।
ये आपकी सवाल जायज़ है, पर मैं इससे एक आगे और सवाल पूछना चाहता हूँ। क्या वजह है कि यूरोप की जो प्रमुख देश अपने आप को सिविलाइजेशन का नेतृत्व करने वाले मानते हैं, यूके, फ्रांस, जर्मनी, और यहाँ पर है आपके यूनाइटेड स्टेट्स, कनाडा, ठीक है ना, जी सेवन के आप नायक समझते हैं, ये क्यों चुप है इस जेनोसाइड जब हो रहा है?
जी।
क्यों उस जेनोसाइड के पीछे उनकी पूरी समर्थन है, पैसा है और उनका आर्म्स है। जर्मनी भी आर्म्स दे रहा है, यूके भी आर्म्स दे रहा है, फ्रांस भी आर्म्स दे रहा है, अमेरिका तो दे ही रहा है, क्यों?
हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि इसीलिए कि इन मुल्कों, ये जो मुल्क है जेनोसाइड से अपने कॉलोनियल उपनिवेशवाद जो कहते हैं, इन्होंने कायम की थी।
जी।
अमेरिका की इंडिजिनस पॉपुलेशन को ख़त्म करके अपने लोगों को, नस्ल के लोगों को बैठाए थे। तो नस्लवाद और जेनोसाइड, ये दो वजह है कि इसराइल के साथ हम हमदर्दी है और दूसरी दुनिया जो है ब्राउन है, ब्लैक है, उनसे उनका कोई उस तरह का संबंध नहीं है।
हम्म।
इसके बिना इस रूल रूल बेस्ड ऑर्डर कैसे आप कह सकते हैं होना चाहिए, इसके साथ जेनोसाइड का भी एक साल से चलता हुआ जेनोसाइड को भी आप सपोर्ट करते हैं।
कोई और रीजन नहीं है। हाँ। जी, शुक्रिया प्रबीर। और निश्चित तौर पर हम ये जो सुलगते हुए सवाल और सुलगता हुआ इलाका है, इस पर आपके साथ नजर बनाए रखेंगे। तो दोस्तों, दुनिया का यह हिस्सा, यह पूरा का पूरा हिस्सा सुलग रहा है और इसको सुलगाने के पीछे जो ताकतें हैं वे दरअसल जश्न मना रही हैं युद्ध का, हथियारों का। और जिस तरह से फिलिस्तीन में बड़े पैमाने पर जेनोसाइड हो रहा है, लोग और बच्चे मारे जा रहे हैं और वह युद्ध बढ़कर पहुंच गया है लेबनान, सीरिया भी निशाने पर है। और उससे एक बात बिल्कुल साफ है कि आने वाले दिनों में पश्चिम एशिया का यह इलाका सुलगता रहेगा, क्योंकि दरअसल इसके पीछे इजराइल तो है ही, लेकिन उसका जो मास्टरमाइंड है वह है अमेरिका। और अमेरिका अपने निहित स्वार्थों के लिए चाहता है कि यह इलाका सुलगता रहे। यहाँ जो तेल और नेचुरल रिसोर्सेज हैं उन पर जब तक वह अपनी कब्जा नहीं कर लेगा तब तक शायद इस युद्ध को, इस युद्ध की आग को वह बुझने नहीं देगा। शुक्रिया।